तो आपके सामने एक कोश्चन देख रहा है मैं चाहता हूं कि आप वीडियो को पहुच कीजिए और इस कोश्चन को सॉल्ट कीजिए बहुत बेसिक सा कोश्चन है बहुत सारे मौक्स और एक्जांट में एक कोश्चन देख सुका है और यह वन अफ फेवरेट कोश्चन है मिमम देता है कि इसका मिमम देता है मैंने बहुत सारे वीडियो अप्लोट की है तो आप मैंस मिन सर्च करके देख सकते हो तो कोई भी क्वाडिटिक एक्वेशन माक्सिमा और मिनिमा यहीं पर देता है और प्रॉफिट का जो वैल्यू होता है वह होता है सेलिंग पैस माइन total cost price इस question में आपका है क्या total का मतलब क्या होता है total का मतलब होता है number quantity into price हमें देखना है कि कि इतनी quantity P quantity को जिसका cost price 20 था को मैंने P percent profit पे बेचा है यह पहला मेरा cost price है according to question अगर आपका पी quantity होता है जिसका cost price 20 था को आपने बेचा है इस पे तो आपका जो selling price होता है होता है cost price into 1 plus profit by 100 cost price into 1 plus profit by 100 total selling price के लिए हम लोग quantity multiply कर देता है यहाँ P है बचा हुआ क्या था बचा हुआ जो आपका 40 minus P था because question में total 40 quantity है उसका भी cost price 20 था हरेक का उसको आपने 100 minus P पे बेचा है इस selling price पे तो selling price into quantity is the total selling price यह आपका entire total selling price हो गया minus total cost price हो गया तो मेरा profit यह ही हो रहा है अगर मैं profit की बात करने हो तो सब जगा मुझको 20 दिख रहा है मैं इसा कलता हूँ 20 को बाहर निकालता हूँ तो यहाँ P into 1 plus P by 100 बचेगा यहाँ बचेगा 40 minus P into 1 plus 100 minus P upon 100 बचेगा यह ठीक है यह मैं 100 अब इसको दे दूँ तो यहाँ यह जो बचेगा यह हो जाएगा आपका 200 upon 100 and आपने 20 बाहर निकाल लिया है तो minus 40 अब ब्रैकेट ओपन करता है यह दिखेगा पी यहाँ दिखेगा यहाँ पी स्क्वाइब अपन 100 यहाँ 40 and 200 इस नहीं बट 8000 40 minus P minus 40 P minus minus P this minus 200 P and plus P square divided by 100 minus 40 यहीं बचेगा तो चलिया इसको अच्छे से अरेंज करता है यहाँ बचेगा पी यहाँ बचेगा पी स्क्वाइब यहाँ 80 8000 को 100 से रिवाइट कर तो बचेगा 80 minus 40 P minus 200 P minus 240 minus 240 P upon 100 यहाँ बचेगा पी स्क्वाइब अपन 100 minus 40 अफिस से अरेंज करते हैं P square by 100 and P square by 100 जो आपका दिखेगा वो दिख जाएगा 2 P square by 100 यहाँ पर आपका minus 240 P है और यहाँ पर P है अगर आप इसके साथ काम कीजिए तो दिखेगा minus 140 P and sorry 140 upon 100 P plus this plus 40 यही मेरा हिसाब किताब आ रहा है यहाँ पर 20 होगा इसके थूँ अब मैं इस bracket को open करूँ चलिए इसको open करते हैं यहाँ हो जागा 40 divided by 100 यह दिखेगा 40 divided by 100 P square minus 0 से 0 इस 0 से यह 0 कटेगा minus 28 P and plus 800 is my profit entire इस profit को minima करना है तो profit minima कैसे होता है minus B square upon 4A minus B square upon 4A minus 28 hall square upon 4A 4A that was 4 into 40 upon 100 plus C plus C 800 तो यहाँ से यहाँ 0 cancel out होगा उपर बजेगा 28 into 28 divided by 16 into 10 with negative sign plus 800 यहाँ 7 जा यहाँ 7 जा तो minus 490 plus 800 is 310 is the answer of this question तो बहुत जड़ा conceptual है बोट entire भर गया बिकाज मैं एक एक प्रोसेस को solve कर दो था अदोर्वाज मैं skip करके answer निकाल सकता हूँ तो कभी भी profit maxima या minima पूछता है तो कहीं ने कहीं quality equation का हिसाब किताब होता है आप profit निकाल ये quality equation पे minus BS4 upon 4a plus C पे solve कर दीजिए आपका answer आ जाएगा तो this one is one of the best question of algebra including profit loss discount with maximum minima अगर आपको कहीं भी doubt हो तो आप comment करके बताईए image को या वीडियो को rewind करके एक बाद देख लिजिए तो God bless you happy learning एंड रवाय